हालो दोस्तों आज की उडियों बताओंगा वाट्सअब बैक आप कैसे करें वाट्सअब चैट बैकआप एन्डिस्टोर 2025 वाट्सअब का चैट बैकाप केसे लें, वाट्सअब मैसेजस का बैकाप लेनी के लिए आपको सब से पहले गूगल प्लेश्टोर उपेन करना या प्ले स्टोर खेंब करने के बाद यहां पर सचक्रना है वाट्सेब जिसे अप व्ट्सेशच कर रहाए यहां पर आपका व्ट्सेब का का ओफिशियल एप आज आ जेगा तो आपको इसको अपडेट करना है मैंने पहले सी अपडेट कर लिए अपडेट कर दिनकी बाद आपको इसको उपेन करने के बाद आपका WhatsApp का चैट यहां पर आ जाएगा WhatsApp चैट बेक आपको लेने के लिए आपको सब्सक्रिक करना है यहां पर कफशन आता है Settings तो आपको Settings पर क्लिक करना है यहां इस Settings पर क्लिक करोगे एक New Page हो जाएगा वाटसब का प्रोफाइल उपन हो जाएगा तो यहां पर अपनीम सुक्र रहे है इसके नहीं पर सुक्र है सेख जावाद अली अब आपको निशी तरब आज ने चैट बैकप को लेने के लिए आपको इस चैट पर क्लिक करना है इसे चैट बेकप पर टैप करोगे एक डेकाप लेनी के लिए आपको सबसे पहले यहां पर उपशन आता है इंक्लोड वीडियो बैक आप यूजिं से लिञ रख अबको इस दोनों और आपको तो आपको तो आप को अपन कर दनेने के बाद यहां पर अपशन हता है गूगल एकाउंस को प्लिक कर ओगे यहां पर बहुत सारा Google ID आ जएगा जितने भी आपके फोन में लोगिन है तो आपको इन में से कोई एक Gmail ID को सिरेट कर लेना है इस दरह में दिखाने के लिए यहाँ मैं सिरेट कर लेता हूं सिरेट कर दने के बाद यहाँ पर आपको एक आप्शन है आता है साइन इन विट Google वर्सव असेंजर वांस टू एक आपको अजेला है यहाँ आपको सतर कंटीनीउ तो आप कंटीनीउ पर क्लिक करना है इसा आप कंटीनीउ लेसंपर क्लिक करोगे यह सिलेक्ट हो जाएगा आपको व्याख अपर आपको सिरेगा आपका Google ID इस पे भिया औस प्रिस वेट वेट करना है डिपेंड करता है आपका छैट है कितना साइज का है है की हमारा हो चुका है कि हमारा जो साइज स साइज़ 3.4 बॉले सिल जल्दी हो गया है अगर आप उप्र जालसा यु थो थो सा टाइम लगी ऐचाए ठीक है बैक अप कर देन के बात, यहां पी को अप्समता है, और टोमेटिक बैक अप, तो आपको इस वाले उप्सम क्लिक करना है, इसे टैप करोगे, यहां पर आपको बहुत सार अप्सम आजएगा, और टोमेटिक बैक अप, डेली, विकली, मंतली, और टोमेटिक हो जाएगा, अपको फिर से बैक अप पर क्लिक करना है, ठीक है, तो गाइस देख सकती हो, हमारा जो बैक अप है, कम्प्रेट हो चुका है, हमारा यहां पर टाइम भी शुकर है, चार बाच कर फॉर्टीन पीम हो रहा है, और हमारा मोबाइल का भी टाइम सेम है, तेन आपको क्या करना है, चेक कर लेना है कि आपका बैक अप हुआ है कि नहीं, चेक करने के लिए आपको क्या करना है, प्लेश्टोर उपेन करना है, गुगल प्लेश्टोर को उपेन करना है, यहां पर आपको सेर्च करना है, ड्राइब, इसे आप ड्राइब सेर्च करोगे, आप के आपका आप आजीगा जूगल डॉब अगर आपके पास Google डॉब ऑप पहले से है तो आप उसको उपन कर लत नहीं तो आप इसको इंस्टाल कर सकति हो ज्शराई गूगल डॉब वेफिन हो जाएगा गूगल ड्राइब को पेन कि अब यहां पे आपको टॉप पे प्रॉफाइल लोगों प्रिकरना है ऐसे आपको टइब करोगी यहां पर आपको गूगल प्रैइम चुकार से गाट अब आपको इस गूगल एकाउंट पे टैप करना है एक लिए पूब करना है, जो भी आपने सेट किया था बैक अप लेते रख, तो यहांपमे दीड कर लिए हैं, सेट कर दो के बाद, यहां पर आपको Google account का profile आ यूझेगा, दिन आपको करना है, यहां पर आपको top पे 3DN पर click करना है, यहां पर एक option ना दोने चिक्तरा, backups तो आपको backup पर click करना है यहां पर यूझिक करना है, यहां पर loading लेगा आपको थोड़ा सा व्यक्ट करना है और आपने जो भी backup लिया है, यहाँ पर आपका file शुकर जाएगा, other backups पर, तो यहाँ पर लोगती है, हमरा time भी यहाँ पर शुकर है, 4 बस का 49 पीम को हमने backup लिया था, दिन आपको Google Drive से बाहर आजना है, हमरा backup हो चुका है, हमने चेक कर लिया, अब मैं आपको uninstall करके restore कर दिख करने के बाद, यहाँ पर आपको search करना है, WhatsApp जैसे आप WhatsApp सेर्ज करोगा है, यहाँ पर आपको WhatsApp का official app आजएगा, तो आप इसको install करेना है, यह install करोगे, यह install होने लग जाएगा, depend करता है, आपका internet कितना fast है, ओके गैस, हमरा WhatsApp इंस्टॉल हो चुका है, इंस्टॉल कर दिन के बाद, आपको open पर क्लिक करना है, यह उपन पर टैप करोगे, आपका WhatsApp का official app open हो जाएगा, दिन आपको यहाँ पर को सता है, agree and continue, तो आपको agree and continue पर क्लिक करना है, उसे पहले आपको language पर state करेना है, अपना language, मैंने English state कर दिया, इसे आप agree and continue पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपका mobile number enter करने वल अप्सन आजएगा, नहीं तो आप यहाँ पर state कर सकते हो, ठीक है, मैंने यहाँ पर state कर दिया, नहीं तो आप enter कर सकते हो, दिन आपको next question करना है, आपको next lesson पर टैप करोगे, हमरा verify हो चुका है कि हमारा जो SIM card है, इसी phone पर है, अगर आपका SIM card नहीं होगा phone पर, तो आपके mobile पर OTP आएगा, उसको यहाँ पर enter कर लेना है, तो यहाँ आपने continue पर क्लिक कर लिया हो, इसे आप continue पर क्लिक करोगे, यहाँ आपको लेगा create a pass की, तो आपको cancel button क्लिक करना है, दिन आपके सा यहाँ पर option आएगा, allow WhatsApp to access your contact, तो आपको allow पर क्लिक करना है, allow WhatsApp to access photos and media on your device, तो आपको allow पर क्लिक करना है, सभी permission को दिन की बाद, इन next पर आजाएगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, दिन आपके सान में option आजाएगा, restore your chat, तो आपको restore बले option क्लिक करना है, ठ your media about 1.2 MB will restore in the background after your message restore, restoring यहाँ पर आपको शुकरेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, डिपेंड करता है कि आपका chat history कितने size का है, ओके गाईज, हम रहे हैं यहाँ यहाँ पर restore हो चुका है, यहाँ पर सुकर रहा है, 14713 messages restore, your media will restore in the background, अब आपको यहाँ पर next वाले option पर क connection caterp करोगे, यहाँ पिले और आपको आज़गा profile info, please provide your name and optional profile photo, और यहाँ पर यहाँ पर अपना name एटर करना होगा, और यहाँ पर आपना profile picture को add कर लेना है, और आपको पूमें अपना name को एटर कर लेता हूँ, और आपका सभी चैट वापस आ जाएगा यहाँ आप मैं दिखाएगा हमारे यहाँ पर चैट वापस आ चुका है तो आप मुझे इस्टिग्राम पर मैंसेज कर सकते हैं मेरा यूजरने में सेख जवाद अली थैंकियू सो मच आपनी आते हो लिए देखा आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो कर दो